माताओं बेहनों भारतिय समाज में हमेशा से माताओं बेहनों को सर्वों परी दर्जा दिया गया है लेकिन आज एक सक्चाई की तरब भी मैं आपका पूरे देश का ध्यान दिलाना चाहता हूँ हमारे हाँ परंपरा से सद्यों तक दसकों तक ऐसी व्यवस्ता रही कि घर और घर की हर संपत्ति को केवल पूरुशों को ही अधिकार समझा जाने लगा गर है तो किसके नाम पूरुशों के नाम खेत है तो किसके नाम पूरुशों के नाम नोकरी दुकान पर किसका हाँ पूरुशों का आज हमारी सरकार की योजना इस असमान सा को दूर कर रही है प्रधान मंत्री आवास योजना इसका सबसे बड़ा उदारन है प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट जो गर दिये जा रहे हैं वो प्राश्पिक्ता के आधार पर महिलाओं के ही नाम से बन रहे हैं अगर मैं यूपी की ही बात करूँ तो यूपी में 30 लाग से अधिक गर पी-एम आवास योजना के बनाए गए हैं इन में से करीब 25 लाग गरों की रजिश्री में महिलाओं का ही नाम है आप अंदाजा लगा सकते हैं पहली बार यूपी में 25 लाग महिलाओं के नाम उनका घर हुआ है जिन घरों में पीडियों से किसी महिला के नाम पर कोई संपती नहीं थी आज वो पूरे के पूरे घर किसी महिला के ही नाम है यही तो होता है महिलाओं का ससक्ति करण सच्चा ससक्ति करण यही तो होता है विकास